ब्रामन वग है धंपत के अंदर, तो फिर वहाँ चमार वग भी होना चाहिए, वहाँ छत्रिय वग भी होना चाहिए, वहाँ सुद्र वग भी होना चाहिए, वहाँ पे लोधा वगी भी होना चाहिए, वहाँ माली वगी भी होना चाहिए, वहाँ महार वगी भी होना चाहिए काशी राम जी के जो चेले हैं वो तमाम भारत में बिखरे पड़े हैं और सब ही ने मानने बार काशी राम जी से एक बात बड़े अच्छी सीखी है वो बात है लाइन की आपने सुना होगा कि जिसकी लाइन लंबी हो जाएगी वही आगे बढ़ जाएगा उनका हर चेला अपने भाशन में या कभी बहस करेगा या कभी उससे ये कहेंगे कि भाई जब तक सब लोग संगठत नहीं होंगे हमारा उद्धार नहीं हो सकता हमारे सारे अधिकार जा चुके हैं इखटे होंगे तो अधिकार आजाएंगे किरपय करके आप सब जितने कासी राम जी के चेले हैं वो इखटे हो जाएगे तो जबाब में उनके चेले कहते हैं कि सहाब माननेवर कासी राम जी ने एक बात कही थी कि काम करे जाओ जो ज़्यादा काम करेगा जिसकी ज़्यादा लंबी लाइन हो जाएगी वो आगे बढ़ जाएगा सब ने ये बात पकड़ रखी है उनके पास सहाव कासी राम जी के सब्दों के बहुत सारे बहान है और जब हम उनसे ये पोचते हैं कि सहाव कासी राम जी ने ये सब को इखटा क्यों किया क्यों वो संग्टित करना चायते थे क्यों उन्होंने बहुजन संग्टक के नाम से एक पत्र बनाया अगर सब को अलग अलगी काम करना था या ऐसी ही बात उन्होंने बताई थी तो फिर संग्टित करने का संग्टन का फाइदा क्या है तो वो बड़े जोस से कहते हैं कि हम संग्टित करतो रहे हैं हम सब को कहते हैं कि आप संग्टित हो जाओ अरे भाई आप 50 चेले, 100 चेले, 200 चेले, 500 चेले, 1000 चेले, 10,000 चेले अलाग अलाग अगर संग्टत करोगे और खुद संग्टत नहीं होगे तो माननेवर सहाब कासी राम जी का मजाक तो नहीं उड़ा रहे हुआ उनकी बातों का उनके विचारों का भद्दा मजाक तो नहीं कर रहे हुआ क्योंकि जिस माननेवर ने सब को इखटा करने के लिए अपनी जीवन की पूरी महत लगा दी आप उनके सिध्धानतों को तोर मड़ूर के लोगों को बता तो नहीं रहे हो कैसे संभव है कि अगर सब अलग-अलग काम करेंगे तो कोई उद्देश से प्राप्थ होगा क्योंकि अभी तक तो लोग तंत्र है और लोग तंत्र में जो लोग है उचितने ज़्यादा इखटे होते हैं उतना ज़्यादा सिस्टम कालकार होता है और उतनी उनकी बात बहुमत से ज़्यादा माने जाती है समय समय की बात है जैसा कि लोग बताते हैं कि माननेवर साहव कासी राम जी महाराष्ट में थे और महाराष्ट नों ने निताओं को बड़े रिक्वेस्ट किया बहुत कहा कि आप सब इखटे हो जाओ और महाराष्ट के जितने लीडर थे उस समय के वो नहीं खटे हुए तो उन्होंने अकेरे काम करने का सूचा क्योंकि इसके लावा कोई और आप्शन था भी नहीं मगर आप तो माननेवर साहव कासी राम जी के चेले हो आप तो उनकी उस पीडा को समझते होगे उस बात को समझते होगे कि उन्होंने पूरी तागत लगाई महाराष्ट के अंदर के सभी धड़े जितने भी हैं वो इखटे हो जाए यानि पहले उन्होंने सब को इखटे करने की कोशिस की न जब सब को इखटे करने की कोशिस में फेल होगे बेखकूफ लोग इखटे नहीं हुए तब उन्होंने काम किया और तब उन्होंने कहा कि जिसकी लाइन लंबी होगी लोग उसके पीछे आ जाएंगे मगर पहले उन्होंने सब को इकट्टा करने की कोशिश की तो आपको अपने गुरू से कुछ सीखना चाहिए आपके गुरू का जो पहला step था वो था सबको submitted करने का जब इसमें काम्यावी नहीं मिली तो दूसरा step उठाया अभी जो छोटे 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 जो संगठन हैं जो आप लोगोंने बना रखे हैं उनकी छोटी छोटी लाइन है अगर आप अपनी लाइनों को मिला देंगे तो बड़ी लाइन बन जाएगी तुरंट तो इतनी अकल तो साहाब कासी राम जी के चेले में होनी चाहिए चेला है आखिर कोई बेफकूफ थोड़ी है एक छोटी छोटी लाइन मिला के अगर तुरंट बड़ी लाइन बनती हो तो कोई बेफकूफ ही होगा जो 20 साल और 30 साल इंत्यार करके कहेगा कि मैं बड़ी लाइन खीचूँगा और बड़ी लाइन अरे लाइन खीचने का खेल नहीं चल रहा है यह अपात काल है, एमर्जनसी है साहब कासी रामजी नहीं जब काम शुरू किया था तब अधिकास और छित थे उस समय सबसे ज़्यादा सरकारी करमचारी थे भारत में S.C.H.T. और O.P.C. के तो खेर बात में चुड़े है और आज भी डेट में सारे करमचारी S.C.H.T. के जा चुके है वो पेंचन भी खतम हो जाएगी और उनके बच्चों को कोई नौकरी है नहीं तो समय नहीं है जितने अधिकार बावा साहब लेके आए थे वो उस समय तक थोड़ी बहुत अवस्ता में अच्छे थे जब साहब मानेवर काजी रामजी ने काम चुरू किया था अभी आपको इतना समझाने चाहिए कि सापातकाल में ये जो आपने छोटे-छोटे संगटन छोटी-छोटी लाइन बना रखी है इनको सबको मर्ज करके इनको विले करके इनको सबको एक साथ ड्रम में डालके घोटके एक संगटन बना लेना चाहिए और अगर आप में संगटित होने की छब्दा नहीं है आपको संगटित होना नहीं जानते है आप में ये काबलियत नहीं है कि आप खुद इखटे हो सकें आप में सर्फ एक ही काबलियत है कि लोगों को इखटा करना है आप में ये कादियत रही है कि खुद भी इखटा होना है तो आपको तुरंद संग्ठन को छोड़ देना चाहिए और अपने आपको सहाब मानेवर कासी राम जी का चेरा केना बंद कर देना चाहिए ये जो नएने टायल में लोग नएनी पोशाकों में जो मानेवर सहाब कासी राम जी का सीने पर हाथ रखके कसम खाते हैं ये जूटी कसम है धोका है जो उनको जानते हैं जो उनको समझते हैं उन्होंने कितने सारे लोगों को संग्ठित किया और उनके चेलों ने माननेवर साहब कासी राम जी के इस संग्ठन के फिर टुकड़े कर दिये और अपने अपनी धपली और अपना अपना दाग लेके लगातार बाबा साहब अमेट करके जितने भी लाए हुए अधिकार थे उस सारे के सारे अपनी आँखों के सामने अपने हाथों से उनको विखेट दिया खतम कर दिया धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हीं की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेण गच्छामूँ संगं सरेन गच्छामी बूतियं पी बुद्धम सरुन गच्छामूँ भूतियं पी बुद्धम सर्न गच्छामि तूतियं पी धम्मं मर्सर्णु गच्छानू तूतियं पी धम्मं सर्णं गच्छानू तूतियं पी संग्मं सर्णं गच्छानू तूतियं पी सर्णं सर्णं गच्छानू ततियं पी बुद्धम सर्मं गच्छाम। पी बुद्धम सर्मं गच्छाम। पी बुद्धम सर्मं गच्छाम। पी बुद्धम सर्मं गच्छाम। पी बुद्धम गच्छाम। पी बुद्धम सर्मं गच्छाम। अफे बुद्धम सर्मं गच्छाम।